हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार quick tricks by Sahil sir पर। इंडिया का बेस्ट प्रैक्टिस सेशन इसे हम कहते हैं और ये वाकई में अपनी काबिलियत पे खरा भी उतरता है, तो उसी बिहाफ पर आपका ये सेशन शुरू हो चुका है। आइए पेन पेपर ले लीजिए और स्टार्ट करते हैं चीजों को बेहतरीन तरीके से समझना और हर एक प्रश्न को बनाना। आइएगा स्टार्ट करते हैं। आज तीन बजे, छह बजे और दस बजे आप लोगों के लिए लगातार ये चीजें चल रही हैं। तीन बजे, छह बजे और दस बजे। मैथ बाय साहिल सर ये टेलीग्राम चैनल है, quick tricks by Sahil sir official दोनों ही टेलीग्राम चैनल है आपके। सफलता का कोई शॉर्टकट होता नहीं है, इसलिए हम आपको जो पढ़ाते हैं वो ऐसा पढ़ाते हैं जो इनिशियली आपको थोड़ा सा लगता है कि यार थोड़ा लेंदी प्रोसेस है, लेकिन यही वर्थ इट है, यानी कि उसी से ही सिलेक्शन होता है। छोटी चीज शॉर्ट टर्म में अगर कोई आपको रिजल्ट दे रही है तो वो आपका रिजल्ट लॉन्ग टर्म तक नहीं रहेगा, यानी कि पेपर में जाके फुस हो जाएगा बम। तो पढ़ो कुछ ऐसा जिससे सिलेक्शन हो, ठीक है। तो रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच में आप लोगों को उसी तरह से काम किया जा रहा है। RPF, ALP, technician, NTPC, group D, paramedical सबके लिए आप लोगों का एक बैच अपनी एप्लीकेशन पर चल रहा है। छह सौ रुपए का ऑफर है, आज लास्ट डेट है ऑफर की, तो आप जरूर जुड़ जाइएगा इससे। आप लोगों के लिए फाउंडेशन बैच पर भी ऑफर चल रहा है, ये सिक्स डबल नाइन का मिल रहा है। लाइव और वीओडी दोनों केसेस में आप अलग से मैथ का भी ले सकते हैं, ठीक है। हमारे प्यारे परिवार quick tricks by Sahil sir application पर जुड़कर ये सारी जानकारी आपको दे दी जा रही है। तो आप सभी विद्यार्थी अब तैयार हो जाइए, पेन पेपर रखिए, देखते हैं कि आज आप कितने मार्क्स लेकर आते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करेंगे। वेरी गुड आफ्टरनून भाई, एक बार है ना शेयर वेयर लगा दो यार। हाँ, साथ के साथ आप लोगों को बता देना चाहता हूं, टेस्ट सीरीज चाहिए तो क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज पर आप रेलवे सेक्शन में टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। कल ग्यारह बजे, कल सुबह ग्यारह बजे हम आपसे मिलेंगे, तो हम आपको गणित का पेपर कराएंगे कल सुबह ग्यारह बजे। तो कल सुबह ग्यारह बजे आप लोग तैयार रहना, ठीक है। एक साथ के साथ फिर उसके दिन अगला दिन ग्यारह बजे होगा ना, बुधवार को अनाउंसमेंट होने वाला है। जो ALP टेक्नीशियन वाले बच्चे हैं उनके लिए कुछ बेहतरीन अनाउंसमेंट है, तो जरूर आइएगा, है ना, जरूर पूरी जानकारी लीजिए, ठीक है। चलिए आइए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिएगा। आ, <clears throat> समय शुरू करते हैं आपका अब।
अंजू अपनी मासिक आय का इतना परसेंट किराए पर, 22% किराने के सामान पर, 14% बच्चों की शिक्षा पर और शेष का 60% अन्य खर्चों पर। यदि महीने के अंत में उसके पास इतने रुपए बचते हैं तो मासिक आय कितनी है? देखो आराम से 16% पूरा है, 22% किराने पर है, 14% बच्चों की शिक्षा पर है। तो कुल मिलाकर आप देख रहे हैं 12 और 2, 2 4 और 1 5, 52%। अब 52% तो खर्चा हो गया। अब बोला गया है सर शेष का, यानी कि 48 का, 48 का 60%, 48 का 60% अन्य मदों पर खर्च करता है, तो 48 का कितना परसेंट बच रहा है? 40%। ठीक है, हाँ, यही आपका अठारह नौ सौ बारह के बराबर है। ठीक है, 4 से काटा 12 बार, चार चौके सोलह बचे दो, चार सत्ते अट्ठाईस, चार दूनी, आ, चार दूनी आठ, चार अट्ठे बत्तीस। ठीक है, और यहाँ से फिर आपने काटा 4 से, चार एकम चार, चार एकम चार बचे तीन, चार अट्ठे बत्तीस, चार दूनी आठ, और बारह नमा एक सौ आठ, और क्या कहते हैं बारह नमा एक सौ आठ बचे बारह, और कितना हो जाएगा भाई बारह, हाँ एक सौ बाईस बैठेगा नहीं, बारह नमा एक सौ आठ और बचे कितने दस, दस, एक सौ दो, बारह अट्ठे छियानवे, तो नाइन्टी एट फाइव हंड्रेड यही हो सकता है बेचारा, और क्या ही होगा, और कोई पॉसिबल वेज ही नहीं है। नाइन्टी एट फाइव हंड्रेड आंसर आ गया आपका। अगला प्रश्न देखते हैं कौन करता है। अठारह सौ रुपये को नितिन, तुषार और गीतांजलि में बांटा गया। गीतांजलि का हिस्सा नितिन और तुषार के हिस्से का पांच बटे चार है। अठारह सौ रुपये को नितिन, तुषार और गीतांजलि में बांटा गया। गीतांजलि का हिस्सा नितिन और तुषार के योग का पांच बटे चार है। तो टोटल कितना आ गया भाई? टोटल कितना आ गया? नौ रेशो। नौ रेशो बराबर आपका अठारह सौ है, एक रेशो बराबर आपका दो सौ है, तो गीतांजलि का हिस्सा हो जाएगा हजार रुपया। गीतांजलि का हिस्सा हो गया हजार रुपया। तो गीतांजलि का हिस्सा आप निकाल के बैठ गए। ठीक है सर, एसएससी के लिए कब से स्टार्ट हो गया? चल रही है, रात को आठ बजे क्लास चलती है मैथ्स की, साथ के साथ नौ बजे जीके चल रही है अभी, है ना, मैथ्स और जीके चालू है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, एक बार करके दिखाइए।
कि एक गोला जिसकी त्रिज्या आर है, एक शंकु जिसकी त्रिज्या भी आर है, दोनों का आयतन बराबर है, तो शंकु की ऊंचाई बताओ। तो गोले का आयतन होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब और शंकु का आयतन होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। तो एक बटे पाई से पाई गया, तीन से तीन गया, आर स्क्वायर से आर चला गया, तो एच बराबर आपका फोर आर आ चुका है, फोर आर, एच बराबर फोर आर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। एक दुकानदार किसी वस्तु की कीमत में चालीस परसेंट की वृद्धि करता है, ठीक है, और फिर डिस्काउंट देता है। तो मैं कहता हूँ सौ से उसने क्या कर दिया, एक सौ चालीस कर दिया और फिर दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, यानी कि दस से नौ, यानी कि कहानी कहाँ ख़त्म हो गई, कहानी ये हो गई सर एक हज़ार से लेकर चौदह नंबर बारह सौ साठ, तो सौ से कितना आ रहा है एक सौ छब्बीस, तो आपका जो परसेंटेज प्रॉफिट आ रहा है वो कितना आ रहा है छब्बीस परसेंट, छब्बीस परसेंट आंसर आ चुका है आपका। ठीक है, ये डायरेक्ट प्रॉफिट हो जाता है। एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो ना फोड़े। अगला प्रश्न करके दिखाओ चलो। अब जो बच्चा देख सकता है या वैल्यू भी पुट कर सकता है तो देखो ए आर ए और बी की वैल्यू तीन और एक रखने पर, क्योंकि तीन और एक चार भी हो जाएगा, तो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और एक का क्यूब एक, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा अट्ठाईस आ जाएगा, ट्वेंटी एट आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट अगला करिए। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, आप सभी लोगों का फेवरेट है।
देखिए वन प्लस साइन थीटा और नीचे आया वन माइनस साइन थीटा, ऊपर नीचे गुणा कर दिया, वन प्लस साइन थीटा का ऊपर नीचे गुणा करने पर, वन प्लस साइन थीटा का ऊपर नीचे गुणा करने पर। अब जैसे ही आप देखोगे तो ये हो गया sir one plus sine theta का होल स्क्वायर, और ये हो जाएगा A plus B A minus B A minus A square minus का बी स्क्वायर। तो वन प्लस साइन थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटा का कॉस थीटा, ये हो जाएगा सर जी कितना, सेक थीटा प्लस का टेन थीटा। तो ये तो इसकी वैल्यू आ गई। अब आपको क्या लगता है इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी? भाई ये इसका कॉन्जुगेट टाइप ही तो है, ये ज़्यादा ज़्यादा sec theta minus tan theta दे देगा, और क्या होगा। अगर आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो टेन थीटा से टेन थीटा आपका चला गया, टू सेक थीटा आंसर आ चुका है। सर ये क्वेश्चन पेपर में आते हैं, हंड्रेड परसेंट आने वाला प्रश्न है भाई, ठीक है। हाँ सर टेक्नीशियन का बैच बता दीजिए बेटा। सर टेक्नीशियन का एक ही बैच है विकास, आरआरबी बैच, सब कुछ क्लियर हो जाएगा उसमें। अब ये तो चीर के दिखा नहीं सकता हनुमान जी की तरह, क्योंकि फिर मैं बचूंगा ही नहीं, फिर कोर्स कैसे कंप्लीट होगा, समझे बात आप? हाँ बस अच्छे से पढ़ाई कर लो, सिलेक्शन ले लो, हम तो यही दे सकते हैं आपको, बाकी तो फिर घूम लो, ज़्यादा बेटर है। चलिए अगला प्रश्न है, पी क्यू आर के क्यू और आर का आंतरिक द्विभाजक और ओ पर प्रतिच्छेद करता है। तो भाई इस तरह के आप क्या कहेंगे इसको बता दो। तो हम ये कह सकते हैं, जैसे मान लो ये पी है, ये पी आपका है, और ये पी है, और ये क्यू है, और ये आर है। पी क्यू आर का जो आंतरिक द्विभाजक है, जैसे कि मान लो क्यू का आंतरिक द्विभाजक हो गया और आर का आंतरिक द्विभाजक हो गया, ये ओ पर मिलता है भाई। अब मैं ये कह रहा हूँ इंटरनल बाइसेक्टर है ये और ओ पर मिलते हैं, तो R O Q, R O Q कितना है, 96 डिग्री है भाई, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है सर आर पी क्यू बता दो, सर ये आर पी क्यू क्या होगा ये आपको बताना है। तो जब कभी भी इन, इन सेंटर वाला केस लगता है तो हम जानते हैं 90 degree plus angle P by two बराबर 96 है। तो यहाँ से जो एंगल पी आ जाएगा वो 12 डिग्री आ जाएगा, ठीक है, 12 डिग्री आ जाएगा। तो ये बढ़िया क्वेश्चन है, ये आता है पेपर में, है ना, ये इंटरनल एंगल बाइसेक्टर को ही इन सेंटर बोलते हैं, ठीक भाई साहब। अगला क्वेश्चन देखिए, लाइक शेयर बदस्तूर करते रहिए और आनंद उठाइए, है ना, और आनंद यही मिल जाएगा आपको।
Y बराबर एक रख दोगे तो y बराबर एक रखने पर देखो टू एक्स माइनस का वन और यहाँ आ रहा है x प्लस का थ्री। अब जब बराबर करोगे आप तो x प्लस का थ्री बराबर हो जाएगा सर टू एक्स माइनस का वन, तो यहाँ आ रहा है सर x बराबर चार, तो x बराबर चार आपका सही जवाब हो गया। ठीक है, अगला करो। अट्ठाईस कर्मचारियों का औसत वेतन दिया हुआ है, एक कर्मचारी का वेतन दिया हुआ है जो गलती से इतना दर्ज हो गया, तो संशोधित वेतन बताओ। ये मस्त क्वेश्चन है, देखो अब देखिए कौन आंसर देता है इसका। मतलब ये एवरेज है बट गड़बड़ हो गई, इतना है जो गलती से इतना दर्ज कर लिया, तो गलती कितनी हुई है वो देखो, और फिर वो माइनस होगा प्लस होगा वो देखो। अच्छा क्वेश्चन है। सर CTM समझ में आ रहा है तो कोर्स लेना जरूरी है क्या? बेटा अंशुल, कोर्स आपकी मजबूरी नहीं है कभी भी। आप लोग कोर्स किस लिए लेते हो या आपको कोर्स क्यों लेना चाहिए? क्योंकि ऐसा वहां है जो आपको नहीं पता है, इसलिए लेना चाहिए आपको, है ना। अगर वहां से कुछ आता है तो आपको पढ़ा हुआ होना चाहिए, इसलिए लेना है आपको। वहां क्वालिटी है तो लेना है, अगर क्वालिटी नहीं है तो हर किसी का नहीं लेना है। अगर हमारे कोर्स में कुछ अलग बात है तभी तो हम दिन भर रोते रहते हैं, अगर अलग बात नहीं होती तो क्या हम इतना कॉन्फिडेंटली बोल पाते? आप खुद बताइए, सोच के बताइए। चलिए, नहीं बोल पाते, क्यों? क्योंकि हमें खुद को शर्म आती है, यार हम ऐसी चीज दे रहे हैं बच्चों को जिससे कुछ होगा नहीं, हमें पता है कि हम ऐसी चीज देंगे बच्चे को उससे सिलेक्शन होगा, इसलिए हम बार बार बोलते हैं। चलिए, सोलह हजार पांच सौ चौरासी रुपए एवरेज है सर, इसकी बजाय गलती से ये लिख दिया तो गलती तो हुई है, यानी कि इकतालीस हजार दो सौ अड़तीस आप लिख रहे थे, अब है चौदह हजार पांच सौ छब्बीस। अब आठ में से छह गया तो दो, तीन में से दो गया तो एक, बारह में से पांच गया तो सात, और चालीस में से चौदह चला गया तो कितना हो जाएगा? चालीस में से दस गया तो कितना? तीस, तीस में से चार गया तो छब्बीस। अब छब्बीस सात सौ बारह क्या होगा? माइनस करवाएगा ये। और केक कटती है तो बेटा सब में बढ़ती है, सब कितने हैं? अट्ठाईस लोग हैं, माइनस तो होगा छब्बीस सात सौ बारह। तो केक कटती है तो भैया सब में बढ़ती है, ये बात आपको पहले ही बता चुका हूं मैं, और आप समझदार के लिए इशारा काफ़ी है, और इशारा बहुत क्लियर है कि छब्बीस सात सौ बारह को अगर आप अट्ठाईस से भाग करते हैं तो नौ सौ चौवन आ जाएगा। अब इसमें से सोलह पाँच सौ चौरासी माइनस का नौ सौ चौवन कर देने पर तो चार में से चार गया तो जीरो, और अट्ठारह आठ में से पाँच गया तो तीन, और एक सौ पैंसठ ये ये जो कि पाँच चले गए और चार चले गए, तो आंसर आ जाएगा सर एक सौ छप्पन तीस। ये आपका सही एवरेज होगा। ठीक है, सही एवरेज का जवाब आ गया आपका। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है, करके दिखाओ। अब चौंसठ का तीन बटे चार निकालेंगे तो कितना हो गया, सोलह तिया अड़तालीस और सोलह दूनी बत्तीस। ठीक है, तो यहाँ से जो अंतर आ रहा है वो सोलह निकल कर आ रहा है आपका। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए करके बताइए।
एक 9 सेंटीमीटर की आंतरिक त्रिज्या वाले अर्धगोल, अर्धगोले कटोरे में द्रव भरा हुआ है। नौ, नौ सेंटीमीटर की त्रिज्या है, ठीक है। अर्धगोलाकार कटोरे हैं, ठीक है, उसमें पानी भरा हुआ है, ठीक है। अब हम ये कह सकते हैं इस द्रव को, इस द्रव को तीन सेंटीमीटर व्यास और चार सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक बेलनाकार आकृति में ढाला जाता है। तीन सेंटीमीटर व्यास और चार सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलनाकार उसमें ढाला जाता है। तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि तीन सेंटीमीटर व्यास है तो आपकी जो रेडियस हो जाएगी तीन बटे दो हो जाएगी, ठीक है। आपकी जो ऊंचाई हो जाएगी, ऊंचाई जो हो जाएगी वो चार सेंटीमीटर हो जाएगी आपकी, ठीक है। ऊंचाई हो जाएगी वो चार सेंटीमीटर हो जाएगी। अब आप मुझे बताइए, अब ये व्यास भी आपको दे रही, ये त्रिज्या दे रखी है नौ सेंटीमीटर, जब आप ढाला जाता है, भरना है तो कितनी बोतलों की आवश्यकता है ऐसी? तो देखिए दो बटे तीन pi R cube, R cube हो गया, ठीक है। तो कितनी आपकी बोतलें भरनी चाहिए? N into pi R square, यानी कि तीन बटे दो, तीन बटे दो और एच, एच, ठीक है। तो यहाँ चार से आपने चार काट दिया, तीन तिया नौ से ये नौ कट चुका है, पाई से आपका पाई कट चुका है, ठीक है। तो तीन तिया नौ, सत्ताईस दूनी चौवन बोतलें आपको भरनी पड़ेंगी, मतलब उसको चौवन बोतलों में आप वॉल्यूम इक्वल करके बराबर कर सकते हो ईजिली। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए करके बताइए।
एक गिफ्ट बॉक्स में दस कड़े हैं, पहले चार कड़ों का एवरेज कितना है? तीस ग्राम है। बाकी के छह कड़ों का एवरेज कितना है? इकतीस ग्राम है। तो सभी का एवरेज कितना है? अब तीस अगर आपने बेस मान लिया तो छह और केक कटेगी, छह और चार दस सब में बटेगी तो तीस पॉइंट छह हो जाएगा। तीस पॉइंट छह ग्राम आपका हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए करके बताइए। चलिए विशाल कह रहा है सर यूट्यूब पर मैथ्स के लिए फ्री क्लासेस चलेंगी क्या? विशाल चल रही है भाई, आप, आपको पता नहीं है, बस इतना ही है। तो जब आपको नहीं पता है और आज आप क्लास में आए हैं तो आपको बताना मेरा फर्ज बनता है कि ऑलरेडी क्लास ग्यारह बजे चलती है, रेगुलर बेसिस पे चलती है, ठीक है, लेकिन वो फाउंडेशन नहीं है। ओके, हाँ वो फाउंडेशन नहीं है लेकिन, ठीक है बेटा, क्लियर हो गया। अब देखो sine square theta cos square theta ये तो वन हो गया, tan theta cot theta sine theta cosec theta, तो आंसर आ गया वन, आंसर वन आ गया। अगला करिए, बीस हरी और पंद्रह लाल गेंद एक बर्तन में डाली जाती हैं। अब एक हरी गेंद को चुनने की संभावना बता दो। तो मैं कहना चाहता हूं बीस में से एक हरी गेंद हो और पैंतीस में से एक हो, तो बीस बटे पैंतीस, तो पांच चौके बीस और पांच सत्ते पैंतीस, पांच चौके बीस और पांच सत्ते पैंतीस, चार बटे सात। अगला करिए, सोलह के वर्गमूल और चार के वर्ग का गुणनफल बताओ, तो सोलह चौके चौसठ। अगला करिए, मजा आएगा इस क्वेश्चन में।
नहीं बेटा, थ्योरी क्लास का विशाल अपने फाउंडेशन में चलती है, उसकी प्राइस है छह सौ निन्यानवे रुपए एक साल की वैलिडिटी के साथ में, है ना। एक व्यक्ति कुल दूरी के दो बटे पांचवें भाग पर चलता है, बस द्वारा शेष दूरी के एक तिहाई भाग को तय करता है, तो तय की जाने वाले शेष दूरी का भाग क्या होगा? मस्त क्वेश्चन है। देखो कुल दूरी का दो बटे पांच भाग चलता है, बस द्वारा शेष दूरी का एक तिहाई, तो मैं कहता हूं टोटल दूरी मैंने पंद्रह मान ली, दो बटे पांच भाग कितना हो गया, छह यूनिट। अब शेष दूरी, शेष दूरी हो गई नौ, नौ का एक तिहाई भाग तय करता है तो तीन यूनिट, तो छह और तीन नौ। अब बाकी कितना बचा है, नौ सा नौ, नौ और छह पंद्रह और छह बटे पंद्रह, यानी कि तीन दूनी छह और तीन पंजे पंद्रह, दो बटे पांच भाग अभी बचा हुआ है, शेष भाग है दो बटे पांच। फूक फूक के कदम रखना है जिससे गलती होने के चांसेस थोड़े कम रहे। अगला प्रश्न करके दिखाइए क्या आंसर आता है। <clears throat> देखो अब ये हो गया सर चौदह एक्स माइनस का छह एक्स प्लस का नौ बराबर एक, आठ एक्स बराबर माइनस का आठ, एक्स बराबर माइनस का वन। बस सॉल्व करना है, कैसे करते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगला प्रश्न, दर बतानी है, वार्षिक दर क्या होगी।
साधारण ब्याज पर एक निश्चित राशि दो वर्षों में इतना हो जाती है, दो वर्षों में चौदह सौ चार रुपये हो जाती है, ये अमाउंट है ये, और पांच वर्षों में पंद्रह सौ साठ, ठीक है। तीन साल का, तीन साल का साधारण ब्याज, तीन साल का साधारण ब्याज कितना हो जाएगा? दस में से चार गया तो छः, पाँच, ठीक है, एक सौ छप्पन। एक साल का तीन पंजे पंद्रह और तीन दूनी छः, बावन रुपया। एक साल का साधारण ब्याज बावन रुपया। एक साल का बावन रुपया होता है। अब प्रिंसिपल कैसे निकालेंगे? एक सौ चार रुपये घटा दो, क्यों भाई? दो साल का घटा दो, प्रिंसिपल आ जाएगा तेरह सौ। तो आपकी यहाँ से रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल जाएगी आसानी से, चार परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट चार परसेंट आ रही है। एक साल का ब्याज मूलधन पर निकालना ही आपका क्या होता है, क्या होता है? रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। एक साल का ब्याज मूलधन पर निकालना ही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन करिए, ये भी गजब का क्वेश्चन है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, आप जानते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होता है? ऐसे एंगल जिनका योग नब्बे डिग्री बने, उसी के ऊपर संबंधित थ्योरम्स होती हैं, उन्हीं पर बात करेंगे अभी अपन इस क्वेश्चन में। लाइक शेयर आप दिल से करते जाना बेटा, है ना, और अपने दिल से। सर अर्थमेटिक एडवांस दोनों करवाएंगे क्या? बेटा दोनों ही करवाते हैं। अभी आप मुझे लगता है पहली पहली बार क्लास में आए हैं, दोनों ही होती है फाउंडेशन में, तो पूरा होता है ना बेटा, पूरा मतलब पूरा, और वो भी ऐसा पूरा कि आपको फिर दोबारा नहीं पढ़ना है, एक बार ही पढ़ के काम चलेगा ना। मुझे लगता है सही टीचरों से पाला नहीं पड़ा है तुम्हारा। साइन थीटा वन बराबर कॉस थीटा टू, ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल तब चलेगा जब theta one plus theta two नब्बे डिग्री होगा। यानी कि सर ये बराबर हो जाते हैं क्या? हाँ देखो तैंतालीस और सैंतालीस नब्बे हो रहा है, बराबर हो गए। उन्नीस और इकहत्तर नब्बे हो रहा है, बराबर हो गए। ये थीटा है ना, ध्यान रखना, ये तीन नहीं है, थीटा है। तो ये एक प्लस का एक माइनस आठ और कॉस साठ की वैल्यू है एक बटे दो, तो ये हो जाएगा सर उसका स्क्वायर एक बटे चार, तो दो माइनस का दो आपका जीरो आंसर आ गया। दो माइनस का दो आपका जीरो आंसर है, शून्य will be your right answer, zero. ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
तीन कोणों का माप दे रहे हैं, आठ और दो दस, दस बराबर कितना हो गया 180 डिग्री। अब मैंने जब यहां देखा कि सर ये हो गया 18, तो एक एंगल मेरा हो जाएगा 36, एक एंगल मेरा हो जाएगा 108 और अठारह चौवन, और एक एंगल हो जाएगा मेरा 90। तो जब कभी भी 90 डिग्री एक भी एंगल बन जाए तो राइट एंगल ट्रायंगल कहलाता है। एक भी एंगल बन जाएगा ना, हाँ राइट एंगल ट्रायंगल बन जाता है। अगला प्रश्न करेंगे भैया, 76 डिग्री के ट्रेलिंग जीरोस कितने होते हैं? तो ये कैसे निकालेंगे? 76 बटे पांच तो 15 बार, 15 बटे पांच तीन बार, ठीक है। अब तीन बटे पांच जीरो बार नहीं जाएगा ना, तो कुल मिलाकर आपके जो ट्रेलिंग जीरोस हैं वो 18 जीरो ही बनेंगे, यानी कि जो 10 की अधिकतम घात होगी वो 18 होगी, मैक्सिमम पावर जो होगी 18 होगी। सर साइंस का प्रैक्टिस सेट कब होता है? सुबह में होता है और रात को 10 बजे होता है, है ना। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन करिए। अब x माइनस टू से विभाजित कर दिया भाई। अब x माइनस टू से विभाजित करने का मतलब x माइनस टू बराबर जीरो रखने पर x बराबर दो रख दिया मैंने। अब जैसे ही मैंने दो यहां पुट करूंगा तो दो का क्यूब आठ, दो का क्यूब चार, दो का स्क्वायर चार और पांच दूनी दस प्लस का m बराबर जीरो। क्यों? क्योंकि विभाजित करता है ना इसलिए। तो m बराबर कितना निकल कर आ गया भैया? माइनस का टू।
M बराबर माइनस का टू। चलिए नेक्स्ट, इनमें से सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है? अब अगर परसेंटेज जानते हो तो आप जानते हो कि सर ये अट्ठाईस पॉइंट छप्पन परसेंटेज है, एक बटे तीन ये तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंटेज है, पांच बटे छह ये आपका eighty three point eight three three है और ये पचहत्तर परसेंट है। सबसे बड़ी हो जाएगी सर पांच बटे छह। देखते ही बनता है ये क्वेश्चन, तो कुछ करना ही नहीं है इसमें। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई। चलिए अब x अक्ष को माइनस के पांच इकाई दूरी पर काटती है और प्रवणता दे रखी है, तो बताओ कैसे करोगे? अगर मान लो कोई इक्वेशन है y बराबर mx प्लस सी, ठीक है, मान गए। अब x अक्ष को माइनस पांच इकाई दूरी पर काटती है, x अक्ष को अगर x अक्ष पे काटेगी तो y बराबर जीरो हो जाएगा और x बराबर माइनस का पांच, तो यहां मैं कह सकता हूं y बराबर जीरो, प्रवणता तीन बटे चार और x बराबर कितना हो गया माइनस का पांच प्लस का c, तो c की वैल्यू कितनी आ गई भाइयों? भाई इधर ये चला जाएगा पंद्रह बटे चार आ गया c। इससे क्या फायदा मिलेगा? इससे आपको एक समीकरण बनाने में आसानी होगी कि y बराबर m की वैल्यू तीन बटे चार, x की वैल्यू कितनी है x रखनी होती है, और c की वैल्यू पंद्रह बटे चार, क्योंकि हमें तो इक्वेशन चाहिए ना। तो यहां आ गया सर फोर वाई बराबर तीन एक्स प्लस पंद्रह। अब आ गया सर क्या फोर वाई माइनस का तीन एक्स, या कह सकते हैं तीन एक्स माइनस का फोर वाई प्लस के पंद्रह बराबर जीरो है क्या? ये रहा ऑप्शन। तो ये कहानी है भाई। अब आएगा तभी तो, नहीं आएगा तो कैसे होगा? ठीक है, चलिए अंतिम प्रश्न फोड़िए एवरेज का। अब बुधवार से सुबह एक्सप्रेस बैच में एवरेज शुरू हो जाएगा।
अब पांच संख्याओं का योग 290, पहली दो का औसत दे रखा है और अंतिम दो का औसत दे रखा है, तो डायरेक्ट भी कर सकते हो। पहली दो का छियानवे और एक सत्तानवे, एक सौ छः और एक सौ सात, तो आपकी अपने आप तीसरी संख्या निकल कर आ जाएगी यहाँ से, है ना। अब आप 290 है और ये कितना हो गया सर जी, एक सौ चौदह, एक सौ चौदह और नब्बे, एक सौ दस और नब्बे, दो सौ, दो सौ, दो सौ चार, तो आपकी जो दूसरी संख्या हो जाएगी वो हो जाएगी एट्टी सिक्स। एट्टी सिक्स आपकी मतलब जो तीसरी संख्या निकाल रहे हैं अपन, जो बची हुई संख्या है वो एट्टी सिक्स हो गई। तो आज 25 क्वेश्चन में से कितने नंबर आए पहले तो वो कमेंट कर दो। जिनसे लाइक नहीं हो पाया बाका-, बाकायदा वो बिल्कुल कायदे से लाइक करिए पहले। साथ के साथ बिग अनाउंसमेंट आपका बुधवार को होने वाला है, तैयार रहिएगा 20 मार्च को। उसमें हम ALP और टेक्नीशियन के लिए एक अनाउंसमेंट करने वाले हैं, आपको बहुत सारी चीजें देने वाले हैं, ठीक है। हमारी एप्लीकेशन से जुड़कर आप हमारे फाउंडेशन बैच में जुड़िए, जो कि one of the best batch है इस इंडिया का। आप लोगों को किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आप पढ़ने वाले छात्र हैं। अगर आप पढ़ने वाले छात्र नहीं हैं तो आप जुड़ने के बाद ये सोचेंगे कि मैं कैसे पढ़ूं, तो भैया ऐसे नहीं सोचना, आपके पास कंटेंट वहां है, आपको स्टार्टिंग शुरू से करनी है, पढ़ाई करनी है। जो पढ़ा दिया गया है वो रिकॉर्डेड वीडियो में मिलेगा, जो चल रहा है वो लाइव मिलेगा, और जब हो जाएगी क्लास तो रिकॉर्ड में चली जाएगी अपने आप। तो सर वीडियो को हम 50 बार देख सकते हैं, आप कितनी भी बार देखो, एक साल तक। आज लोगे तो आज से एक साल की वैलिडिटी आपको मिलेगी। एडवांस मैथ अभी पूरा बाकी है। आप रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच में जुड़कर ना केवल मैथ, ना केवल रीजनिंग, जीके, जीएस और सब कुछ आप पा सकते हैं हमारी application quick tricks by Sahil sir पर। आपको यहाँ पर छह सौ रुपए का ऑफर मिल जाता है और आप छह सौ रुपए के ऑफर लगाकर आप सारा डिस्काउंट भी पा सकते हैं। साथ के साथ आप कैसे लेंगे, आप पेड कोर्स में जाएंगे, उस पेड कोर्स में जाने के बाद में आप रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच पे क्लिक करेंगे। आप, आपको मैथ का लेना है तो मैथ फाउंडेशन बैच पे क्लिक करेंगे। आप रेलवे रिकॉर्डिंग बैच पे क्लिक करके तो अब आपको देखो ज्वाइन के बटन पे क्लिक करना है, सबमिट पे क्लिक करना है और उसके बाद एक लिंक आएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको यहां कूपन जरूर लगा देना है। कई बच्चे कूपन भूल जाते हैं, तो कूपन बेटा यहां से लगाना है, तभी जाके वो अठारह सौ निन्यानवे का पड़ेगा। और आपके लिए ये ऑफर आज रात तक का है और ये छह सौ निन्यानवे का पड़ेगा, ठीक है। और अगर कोई क्वेरी आए तो इस नंबर आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं और हमारी ये अपना एप्लीकेशन है, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए my dear students और हमारे साथ जुड़ जाइए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, love you all.